Good morning dear students. Students, हमारा चैप्टर चल रहा था मार्केटिंग, जिसमें हम प्रमोशन मिक्स को डिस्कस कर रहे थे, जिसमें हमने एडवर्टाइजमेंट और पर्सनल सेलिंग को डिस्कस कर लिया था। एडवर्टाइजमेंट में हमने देखा जब कोई नया प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च होता है तो एडवर्टाइजमेंट का मेथड हम लोग ज़्यादा यूज़ करते हैं, जिसमें प्रिंट मीडिया और मास मीडिया यानी कि वेब पब्लिशिंग जिसकी हम बात करें उसको हम ज़्यादा यूज़ करते हैं, यानी टीवी पर एड दिखाते हैं, प्रिंट मीडिया में हम लोग न्यूज़पेपर्स में एड्स निकालते हैं, एड मैगजीन्स में या जो पॉपुलर मैगजीन्स हैं उनका हम लोग यूज़ करते हैं किसी भी प्रोडक्ट को पब्लिक को इंट्रोड्यूस कराने के लिए। वहीं जो हमारा पर्सनल सेलिंग है उसमें क्या होता है कि कंपनी का एक रिप्रेजेंटेटिव डोर टू डोर जाता है और अपने प्रोडक्ट से वो इंट्रोड्यूस कराता है। किसको इंट्रोड्यूस कराता है? बायर्स को या कस्टमर्स को या सोसाइटी को इंट्रोड्यूस कराता है, जिससे इंसिस्ट होकर के पब्लिक उस प्रोडक्ट को परचेज करना शुरू कर देती है। ये हमने मेथड को देख लिया था। आज हम Sales Promotion की बात करेंगे। ये Sales Promotion में जितनी भी टेक्निक्स हैं, मेथडोलॉजी हैं, उनको यूज़ किया जाता है जो हमारे एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट हैं और किसी वजह से अगर उनकी मार्केट में सेल कम हो गई है। रीज़न क्या हो सकते हैं कि जब हमारा प्रोडक्ट थोड़ा सा पुराना होने लगता है तो कंपटीटर्स मार्केट में आ जाते हैं और उन कंपटीटर्स को बीट करने के लिए जो, क्योंकि हमारा जो मार्केट शेयर है वो कम हो जाता है जैसे जैसे कंपटीटर आते हैं, तो हमें अपना मार्केट शेयर को इंक्रीज करने के लिए, प्रोडक्ट की सेल को इंक्रीज करने के लिए, उसको बूस्ट अप करने के लिए हम Sales Promotion का सहारा लेते हैं। तो Sales Promotion जो है वो सारे एफर्ट्स हैं जो अदर देन एडवर्टाइजिंग और पर्सनल सेलिंग है। ठीक है। Sales promotion refers to short term incentives. हम शॉर्ट टर्म इंसेंटिव्स देते हैं जिससे सेल्स बूस्ट अप होती है, which are designed to encourage the buyers to make immediate purchase of a product or service. These includes all promotional efforts other than advertising, personal selling and publicity used by the company to boost its sales. Company जो है वो अपनी सेल्स को बूस्ट अप करने के लिए इन सब चीजों को यूज करती है। Sales promotion activities includes offer cash discount, sales contest, free gift vouchers, offers and free sample distribution. Sales promotion is usually undertaken to supplement other promotional efforts such as advertising and personal selling. Advertising और पर्सनल सेलिंग को छोड़ करके अगर हम बाकी के एफर्ट्स जितने भी हम यूज करते हैं वो सब हमारे Sales Promotion में आते हैं। अब हम देखें वो कौन कौन से मेथड्स हैं जिससे इंस्टेंट सेल इंक्रीज हो जाती है। आपने देखा होगा फेस्टिवल्स का सीजन चल रहा है, इसमें सेल्स को इंक्रीज करने के लिए वो डिफरेंट टाइप्स के ऑफर्स निकालते हैं। वो क्या क्या चीजें हैं जरा देखते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि मेरिट्स क्या हैं Sales Promotion की। अटेंशन वैल्यू, ठीक है, useful in new product launch. जब भी कंपनी कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च करती है तो वो इस तरह के मेथड्स को यूज करती है। Synergy in total promotional efforts, Limitation reflects crisis and spoil product image. Product की जो इमेज है वो भी स्पॉइल हो जाती है। Commonly used for sales promotion activities, वो कौन कौन सी मेथडोलॉजीज हैं जो Sales Promotion एक्टिविटीज को या सेल्स को प्रमोट करने के लिए यूज की जाती हैं। That is number one, rebate. Rebate का मतलब होता है कि कई बार ऐसा आप लोगों ने देखा होगा कि डिस्काउंट देते हैं। डिस्काउंट का एक मेथड होता है रिबेट, यानी कि कंपनी इस तरह का ऑफर देती है कि अगर आप विद इन लिमिट जो कंपनी ने डिसाइड की है उसमें पेमेंट कर देते हैं तो वो एडिशनल डिस्काउंट देते हैं, that is called rebate. ठीक है, ये ड्यू डेट से पहले होने वाला पेमेंट है जिसको हम रिबेट कहेंगे। मान लीजिए कंपनी ने कहा कि एक महीने का आपको टाइम है, अगर आप वन मंथ से पहले आप पेमेंट कर देंगे तो आपको हम रिबेट देंगे five percent, two percent, ten percent, whichever company decided. Now the discount. Discount आप मेथड जानते ही हैं कि कंपनी 50%, 40%, 30% डिस्काउंट किसी भी प्रोडक्ट पर देती है तो सेल्स आराम से बूस्टअप हो जाती है। बात आती है रिफंड्स। कंपनी कई बार ऐसा भी इंसेंटिव देती है कि अगर आपको प्रोडक्ट्स आप यूज करके देखिए, परचेज कर लिए, यूज करके देखिए, अगर आपको पसंद ना आए तो हम आपके पैसे रिफंड कर देंगे। तो इससे क्या होगा, कस्टमर अट्रैक्ट होते हैं उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के लिए और वो उस प्रोडक्ट को परचेज करने के लिए इंसिस्ट होते हैं, क्योंकि उन्हें मालूम है अगर पसंद नहीं आया, अच्छी क्वालिटी नहीं हुई तो वो रिफंड इजीली हो जाएगा। नेक्स्ट, प्रोडक्ट कॉम्बिनेशन। अभी फेस्टिवल सीजन, जैसे कि हमने बताया कि फेस्टिवल सीजन चल रहा है, इसमें क्या होता है, प्रोडक्ट कॉम्बिनेशन दे देते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि कोई एक कंपनी है, उसका अपना दूसरा प्रोडक्ट भी है तो वो उसके साथ में फ्री दे सकते हैं। मान लीजिए पतंजलि ने दिया एक च्यवनप्राश के साथ में एक छोटा टूथपेस्ट फ्री दे दिया पतंजलि का, तो उससे क्या होता है, उनका पर्टिकुलर प्रोडक्ट भी सेल हो जाता है और जो दूसरा प्रोडक्ट है, बाय प्रोडक्ट है या एडिशनल प्रोडक्ट है, वो भी सेल हो जाता है और जो मेन प्रोडक्ट है वो भी सेल हो जाता है, यानी कि प्रोडक्ट के साथ एक कॉम्बिनेशन हो जाता है। जैसे कि आपने देखा कई बार ऐसा होता है कि आटा आटा है, आटा के साथ बेसन फ्री दे दिया या आटा के साथ छोटा एक कुकिंग ऑयल दे दिया, तो इस तरह से वो प्रोडक्ट कॉम्बिनेशन वो दे देते हैं, तो उससे कंपनी के दोनों के दोनों प्रोडक्ट सेल हो जाते हैं। अब बात आती है गिफ्ट क्वांटिटी की। कई बार आप लोगों ने देखा होगा 20% एक्स्ट्रा, 50% एक्स्ट्रा, 30% एक्स्ट्रा, तो क्वांटिटी के साथ में वो इंक्रीज कर देते हैं। जैसे कि आजकल आप लोगों ने देखा टूथपेस्ट में देखते हैं 20% फ्री, शेविंग जेल 20% फ्री, तो इस तरह से गिफ्ट क्वांटिटी इंक्रीज कर दी जाती है, यानी गिफ्ट इंक्रीज कर दिए जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है instant draw and assigned gift. कई बार आपने देखा होगा कि कंपनीज ने छोटे छोटे स्टॉल कहीं लगा देते हैं, लकी ड्रॉ के लिए उन्होंने रख दिया कि एक लॉटरी निकाली, लॉटरी में जो निकलेगा वो आपका हो जाएगा, आपको मिल जाएगा। तो ऐसे कंपनी अपनी सेल को बूस्ट करने के लिए लकी ड्रॉ और गिफ्ट, श्योर एंश्योर गिफ्ट, वो भी इस तरह के सिस्टम को यूज करते हैं। यानी कि आप अगर कोई भी परचेजिंग करेंगे, मान लीजिए जैसे अभी अमेज़न से चल रहा है, तो आपने कोई पर्टिकुलर प्रोडक्ट परचेज किया तो आपको अश्योर्ड गिफ्ट मिलेगा, कुछ ना कुछ जरूर मिलेगा। स्क्रैच कार्ड होते हैं, आप लोगों ने देखा होगा कि आपको एक कूपन मिलेगा, आपने स्क्रैच किया, उसमें जो चीज लिखी हुई है वो आपको मिल जाएगी। तो ये भी एक मेथडोलॉजी है। लकी ड्रॉ, ये भी आप लोगों ने लकी ड्रॉ भी देखा है कि वो एक बॉक्स के अंदर बहुत सारी पर्चियां डाल देते हैं, उससे आप छांट के निकालते हैं और जो निकलता है उससे वो आपको मिल जाता है। तो ये इस तरह से ये बहुत सारे ऐसे मेथड्स हैं जिनको यूज करके कोई भी कंपनी अपनी सेल्स को बूस्ट अप कर लेती है। यूजेबल बेनिफिट, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए कभी फेस्टिवल सीजन चल रहा है या उसके बाद में उनको लगता है कि कोई पर्टिकुलर प्रोडक्ट आपने परचेज किया, जैसे कि वॉशिंग मशीन हुआ, फ्रिज हुआ, इनमें से किसी एक आइटम को, या अलमीरा हुआ, इनमें से किसी एक गोदरेज का अलमीरा, या इनमें से किसी एक आइटम को परचेज करने पर आपको ऑफर मिलेगा। क्या ऑफर? मान लीजिए कि हॉलीडे पैकेज मिलेगा कि आप टू और थ्री डेज के लिए मनाली में, बॉम्बे में, गोवा में कहीं जा करके आप रह सकते हैं। तो यूजेबल बेनिफिट्स भी आपको होते हैं। फुल फाइनेंस, यानी कंपनी आपको इंस्टेंट कई बार फाइनेंस भी कर देती है, यानी कि आपके पास पैसे नहीं है फिर भी आप गिफ्ट ले जाइए, चेक्स दे दीजिए, आपको बाद में पेमेंट हो जाएगा। तो इस तरह से भी हो जाता है। सैम्पलिंग, सैम्पलिंग के थ्रू भी किसी भी प्रोडक्ट की सैम्पलिंग जो है वो सैंपल आपको डिस्ट्रीब्यूट करती है और डिस्ट्रीब्यूट करने के बाद आपको पसंद आए, आपने पर्टिकुलर प्रोडक्ट परचेज कर लिया। कॉन्टेस्ट, तो ये इस तरीके से बहुत सारे ऐसे मेथडोलॉजी हैं जिससे कोई भी कंपनी अपनी सेल्स को बूस्ट अप कर सकती है। तो ये मेथड्स को इजीली यूज किया जा सकता है। तो इस तरह से प्रमोशन के थ्रू भी, Sales Promotion के थ्रू भी कोई भी कंपनी अपने प्रोडक्ट की सेल्स को बूस्ट अप कर सकती है। ठीक है, तो इस तरह से आज आपने देखा कि प्रमोशन मिक्स क्या चीजें हैं। ठीक है, तो हमने प्रमोशन मिक्स को आज पढ़ लिया और स्टूडेंट इस तरह से हमारा ये मार्केटिंग वाला पोर्शन कंप्लीट हो जाता है। इससे आगे का वीडियो हम अपनी जो आगे का पोर्शन है वो अपनी आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। Okay, thank you.